तो गैस क्या आप लोग अपने पूराने लैप्टॉप के लुक को चेंज करना चाहते हों क्या आप लोग अपने पूराने लैप्टॉप को कूल और अट्रेक्टिव बनाना चाहते हों तो गैस ये वीडियो आपी के लिए है क्योंकि इस वीडियो में हमें एक लैप्टॉप Laptop Skin की unboxing देखनेवाले हैं और उसी laptop skin को मैं अपने पूराने Laptop के उपर apply भी करके दिखाऊंगा साथ ही में Laptop Skin को apply करते वगक किन चीदों का ध्यान रखना चाहिए ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा और मुझे किन दिक्क्तों का सामना करना पड़ ही घूंगा ये भी थी क्या वही डिलीवर हुई है या नहीं फ्लिप काड़ पर आप लोगों को लैप्टॉप स्केंज के बहुत सारी वेराटिस देखने को मिलेगी आप अपनी पसंद के हिसाप से कोई भी लैप्टॉप स्कीन आउडर कर सकते हो अब मैंने कुछ से ओडर की है वो आप लोगों पसंद नहीं है बट यह लैप्टॉप स्केंज मुझे बहुत ज़्यादा एटरेक्टिव लगी सो गैज यह एक एच्डी प्रिंटेड फूल पैनल लैप्टॉप स्कीन स्टीकर है जो की विनल माटेरियल से बना हुआ है और 15.6 इंचेस के लैप्टॉप स्केंज के लिए स आप लोगों को और बता दो कि यह लैप्टॉप स्कीन बिल्कुल भी रियूजेबल नहीं है तो गैज फूल पैनल लैप्टॉप स्कीन होने के कारण इसमें आप लोगों को दो स्टीकर देखने को मिलते है एक स्टीकर जो आप लोग आपके लैप्टॉप के स्कीन के बैक स पर्मिशन देख ली है अब हम देखेंगे कि इस लैप्टॉप स्कीन को कैसे अप्लाई करते हैं सबसे पहले आप लोगों को अपना लैप्टॉप लेना है और उसके टॉप को अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है थूड़ सी भी डर्ष्ट और डर्ट पर्टिकल नहीं रेना चाहिए अगर dirt particles रहते हैं तो bubbles पकड़ने के chances बढ़ जाते हैं उसके बाद हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हम laptop skin को सीधा लगा रहे हैं या उल्टा अगर हम laptop skin को इस तरह से लगाते हैं तो हमें लगेगा कि हम इसे सीधा लगा रहे हैं बट जब हम laptop को खोलेंगे तो आगे वाले इंसान को ये laptop skin उल्टी नजर आएगी इसलिए हमें laptop को open करके ही ये चेक करना है कि हम laptop skin सीधी लगा रहे हैं या उल्टी और सामने वाले इंसान को ये कैसे नजर आएगी उसके बाद third most important चीज है laptop की किसी भी एक horizontal edge का center निकालना यहाँ पे मैं पीछे वाली horizontal edge का center निकाल रहा हूँ guys center find out करना बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आप center find out नहीं करते तो आपके laptop skin किसी भी एक side पे कम या ज़्यादा हो सकती है और यह center आपको approximately find out करना है center find out करने के लिए आप किसी भी measuring tape का use कर सकते हो उसके बाद आपको laptop skin का center find out करना है laptop skin का center find out करने के लिए आपको laptop skin को beach में से fold करना है और वहाँ पे marking बना लेनी है सो गैस लैप्टॉप की horizontal edge का center find out करने के लिए आप thread का भी यूज़ कर सकते हो इस तरह से आप किसी भी thread के साथ horizontal edge की end to end measurement ले सकते हो और फिर उस thread को आधे में से मोड कर किसी भी एक end से major करके center की marking कर सकते हो हमने tape से की हुई marking और thread से की हुई marking approximately same ही आई है लैप्टॉप और लैप्टॉप skin का center find out करने के बाद हमें marking को match करते हुए without sticker निकाले लैप्टॉप skin को apply करने का trial लेना है और चारो direction से हमें check करना है इस तरह से दो तीन बार trial लेने के बाद हमें finally laptop skin को apply करना है लैप्टॉप skin को apply करने के लिए हमें center वाली direction की ही मदद लेनी है तो guys सबसे पहले laptop skin का center वाली direction से थोड़ा सा sticker निकाल लेना है उसके बाद दोनों centers को match करते हुए laptop skin को चिपका लेना है laptop और laptop skin की एक direction fix होने के बाद हमें धीरे-धीरे sticker निकालना है और धीरे-धीरे laptop skin को चिपकाते हुए जाना है guys यहाँ पे हमें चीन चीजों का ध्यान रखना है एक हमें center miss नहीं करना है दूसरा हमें bubbles तयार नहीं होने देने है और तीसरा यहाँ पे हमें laptop skin को चिपकाने के लिए धुड़ा सा pressure apply करना है guys pressure apply करने के लिए हम हमारे हाथों का ही यूज कर सकते है आप चाहो तो किसी scarf या फिर handker chip का भी यूज कर सकते हो कई लोग यहाँ पे ATM यूज करने के सला देंगे बट अगर आप ATM यूज करते हो तो ATM की sharp edges की हो जैसे laptop skin खराब हो सकती है तो बेटर यही होगा कि आप किसी soft चीज क्या यूज करें guys इसी तरह से laptop skin को जिपका लेना है और pressurize करके अच्छे से fix कर लेना है उपर का portion अच्छी तरह से fix होने के बाद अब हमें edges पे ध्यान देना है यहाँ पे हमें corners को ignore करते हुए edges को भी अच्छी तरह से fix कर लेना है top और edges को अच्छी तरह से fix करने के बाद अब हमें corners पे ध्यान देना है corners पे हमें बहुत सावदानी से काम करना है क्योंकि यहाँ पे bubbles के chances ज़ादा होते है इसी लिए हमें अपने presence of mind का use करके इसको एक अच्छी finishing दे देनी है so guys कुछ इस तरह से हमने main sticker को अपने laptop के उपर चिपका लिया है अब हमें second sticker को चिपकाना है जो कि यहाँ लगेगा बट guys यहाँ पे एक छोटी सी problem है क्योंकि मेरे laptop का जो touchpad है वो exact center में नहीं है वो थोड़ा सा left side के o directed है अगर मैं इस sticker को as a tree चिपकाता हूँ और touchpad के portion को cut कर लेता हूँ तो मेरे left side का dead pool का symbol cut हो जाएगा इसलिए मैं इस sticker को बीच में से cut करके दोनों symbols को similarly एक linear way में चिपकाने की कोशिश करूँगा और जो extra portion बचेगा इसको cut कर लूँगा लगबग आदे घंटे के मेहनत के बाद finally मैंने second वाले sticker को अच्छी तरह से चिपका लिया है यहाँ पर मैंने दोनों dead pool के symbols को parallelly एक linear way में चिपकाने की कोशिश की है और अब मैं जो extra portion बचा है उसको cut करूँगा और साथ ही में touchpad के उपर जो sticker का portion आया है उसको भी cut कर लूँगा गैज सारे extra portions को cut out करने के बाद हमारा सामने वाला panel कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है सो गैज कुछ इस तरह से हमने laptop skin को हमारी पूराने laptop के उपर successfully apply कर लिया है और अब हम देखेंगे final results कर दो आजने एटेखेंगे वालाइब के लिए लिए्ट एटेखेंगे प्लेफेंगगे घटेखेंगे जागे और झाने हूद देखेंगे तरह से हमार्टी वेज़ीट है झाल झाल